Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for current events. So Magnet Brains एक ऐसा platform है, जहाँ पर आपको सभी class, सभी subject के videos free of cost provide किया जाते हैं. इसका मतलब यह हुआ कि कुछ videos देखने के बाद, आपको ना तो कोई subscription लेना है, और ना ही कोई package यहाँ पर purchase करना है. क्योंकि best quality content, best teachers के साथ आपको free of cost यहाँ पर provide किया जाता है. तो आज मैं आपके लिए current events का एक नया issue यहाँ पर लेकर आया हूँ, और इसमें हम लोग एक बहुत ही important topic discuss करेंगे, हो सकता है कि आप में से कई लोगों को इसके बारे में जानकारी ना हो, लेकिन आज इस session को देखने के बाद, आपको इसके बारे में बहुत अच्छी information जो नाम है Farkland Island, तो इस से related यहाँ पर issue जो है वो निकल कर सामने आया है, तो Farkland जो आइलेंड यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इसकी location क्या है, और अभी actually क्या हुआ है कि Britain ने चाइना का एक claim है, जिसमें वो क्या कर रहे हैं कि एक country है Argentina, उसको यहाँ पर support कर रहे है, कि इस से regarding की जो Farkland Island है, वो यहाँ पर क्या है कि उसमें Argentina का यहाँ पर अधिकार छेतर है, यह ब्रिटेन का कोई अधिकार छेतर नहीं है, तो यहाँ पर क्या है कि China ने इस बात को re-affirm यहाँ पर किया है, कि हम जो है वो Argentina के यहाँ पर साथ में है, तो ब्रिटेन ने क्या किया है तो अब यहां पर क्या है कि यह तो current event है बलब इस तरीके की चीज़े जो है वो यहां पर news में आपको देखने को मिलेंगी लेकिन है क्या यह dispute है ना मतलब यह Farclan Island issue कैसे है है ना इसकी location कहां पर है और इसमें Britain है ना और इसमें चाइना और इसमें है अगर आप देखो के एडजेंटिना तो एशिया हो गया यूरोप हो गया साउथ अमेरिका हो गया सारे continent वाले यहां पर क्यों involved हो रहे हैं उन सब चीजों के बारे में इस topic में हम discussion करेंगे काफी interesting यहां पर यह इशू यहां पर होने वाला है और इससे आपके examination में question मगरा भी जो है वो पूछे जा सकते हैं ठीक है चले सबसे पहले हम यहां पर देखते हैं कि यह जो news में है यह particular issue यह news में क्यों है तो recently यहां पर क्या हुआ है कि ब्रिटेन ने reject किया कि statement from China ठीक है चाइना ने कि statement यहां पर दिया है उसको ब्रिटेन ने जो है वो यहां पर reject किया है तो चाइना का यहां पर statement किया है कि that affirmed its support for Argentina's claim to the Farkland Island ठीक है मतलब यहां पर क्या है कि Argentina का जो यहां पर आप यह कह सकते हैं कि claim करता है किसको Farkland Island है ना लेकिन यह Farkland Island जो है वो अभी किसके पास है वो अभी आपको ब्रिटेन के पास देखने को मिलेगा है ना ब्रिटेन की कई सारी overseas यहां पर territories हैं उसी मेंसे अगर आप देखोगे तो वह यहां पर Farkland Island भी देखने को मिलता है तो यहां पर क्या है कि चाईना यह कह रहा है दोनाने साथ में स्टेटमेंट दिया जिसमें ने चाइना ने यहाँ पर रियाफम किया एट सपोर्ट फॉर अर्जेंटीना इस डिमांड फॉर दा फुल एक्ससाइज ऑफ सोवरिनिटी ओपर दा मालविनास आइलेंड ठीक है बिसिकली यहाँ पर क्या है कि फॉकलें आइले लिए पूरा का पूरा जो अधिकार शेतर पर होना चाहिए फॉकलान плох लेंड से रे लेटिट वह किसका है वह अर्जेंटीना के बीजींग आपको देखने को मिले komme यह तीनों जो है यह कंट्रीज की कैपिटल बताती बाकी ब्रिटेन का फ्लैग हो गया और यहां पर फिर आपको यह चाइना का फ्लैग यहां पर देखने को मिल रहा है ठीक है चले अब हम यहां पर एशू की उपर आते हैं तो यहां पर क्या है कि यहां पर आपका भारत में है ठीक है ऐसे जा रहे हो तो इदर राइट साइड में अगर आप आपको नीचे जाओगे तो एफरीका देखने को मिलेगा फिर उसके बाद साइड में आप देखोगे तो ऊपर नॉर्थ अमेरिका फिर सेंटल अमेरिका और नीचे साउथ अमेरिका तो साउथ अमेरिका यहां पर आपको देखने को मिलता है साउथ अमेरिका जो है अगर आप आप देखोगे तो नीचे की तरफ जो है आपको Atlantic Ocean यहां पर देखने को मिलता है ठीक है तो Atlantic Ocean यहां पर हो गया और इसी के पास यह पटिकुलर रीजन है ठीक है जहां पर यह आपको Shaded Part दिखा रहा हूं यह जो पटिकुलर रीजन यहां पर होगा इसमें इस तरीके का यह अधिकशना जो है यह दो पार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं ठीक है तो अभी होआँ पर बता जा रहा है इसको हम यहाँ पर कहते है यह Spanish जो इसके अभला मेरी नास है यहाँ यहाँ पर अलग तरीके के नाम है इनके ति किलुए इसको I एलेंड बोलो यह सब एक ही है internally self-governing overseas territory of United Kingdom in the southern Atlantic Ocean ठीक है याद रखिएगा यहाँ पर क्या है कि यह self-governing है मतलब इसमें Britain इसको govern नहीं करता है वहाँ पर क्या है कि वहाँ पर जो भी आपको political authority देखने को मिलेगी वो इसको यहाँ पर govern करती है ठीक है लेकिन याद रखिएगा यह overseas territory है जैसे अगर इंडिया के बारे में बात करेंगे तो इंडिया भी क्या है Britain की overseas territory आपको देखने को मिलेगी ठीक है जो ब्रिटेन है उसकी एक overseas territory जो है वह आपको इंडिया देखने को मिलता था तो याद रखिएगा United Kingdom की overseas territory है और यहाँ पर यह South Atlantic Ocean में तो एक वह Panama Canal जो है वह यहाँ पर connect करती है जैसे Suez Canal जो है वह Maridernian Sea को Red Sea से connect करती है उसी तरीके से Panama Canal Pacific Ocean को Atlantic Ocean से यहाँ पर connect करती है ठीक है तो यह बात आपको ध्यान रखनी है अब यहाँ पर क्या है कि अगर हम देखेंगे कि इसकी जो capital और major town है वो Stanley आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर है East Falkland में ठीक है याद रखिएगा यह East Falkland में देखने को मिलता है There are also several scattered small settlement as well as a Royal Air Force base that is based at Mount Pleasant ठीक है तो यहाँ पर क्या है कि एक Air Force का base भी आपको देखने को मिलेगा The two main island East Falkland and West Falkland and about 200 smaller island ठीक है तो में जो है वो East Falkland और यह West Falkland हो गया और फिर छोटे-छोटे बहुत सारे आपको ऐसे कोई कैसे क्लेम कर रहा है ब्रिटेन तो यूरोप में बैठा हुआ है है ना फिर वो यहाँ पर South America के पास जो कुछ islands है उसको कैसे क्लेम कर रहा है है और आज के time period पर चाइना क्यों कूद गया तो इन सब चीज़ों को अब हम इसका इतिहास समझते है ठीक है 65 में जैसे ब्रिटिशल्स हर जगे पहुंचते थे वैसी वो लोग यहां पर क्या हो गए कि जो यहां पर यह वेस्ट फॉक्लेंड यहां पर था ठीक है मतलब इस पर्टिकुलर रीजन में अगर आप देखोगे यहां पर तो सबसे पहले ब्रिटिशल्स जो है वो आकर यहा जाना पड़ा 1770 में क्यों क्योंकि उस टाइम पिरेट पर जो इस पेन है यहां पर मैप आपको देखने को मिलेगा इस पेन की जो राजधानी उसको मैडरिट बोलते हैं चहां पर वर्ल्ट टूरिजम और्गनाइजिशन का हैड़को आपको देखने को मिलता है तो इन्हों से क्या हुआ कि 1765 में ब्रिटिश के आने के बाद भी उनको यहां से जाना पड़ा दा ब्रिटिश आउट पोस्ट ओन वेस्ट फॉक्लेंड वस रिस्टोड इन 1771 आफ्टर थृट ऑफ वर बट देन दा ब्रिटिश विड्रो फ्रॉम दाइलें 1774 ठीक है अब यहां पर क्य कर दिया कि वह वापीस आगे 1771 में उनको समझ लगा होगा कि हमने वह आइलेंड यहां पर छोड़ दिया जिसकी सिग्निफिकेंस जो है वह भविश में बहुत जादा हो सकती है तो उन्होंने क्या कर दिया कि 1771 में वह वापीस आगे अगर हमको नहीं दोगे तो हम यहां प वह पर आकर रहोगे तो एकॉनमिक यहां पर जो चीजें बर्डन आपकी उपर पड़ेगा है ना खर्चा यहां पर आएगा वहां पर जो लोग रहेंगे उनको सब चीजें आपको प्रोवाइट करनी पड़ेंगी तो एकॉनमिक रीजन से जो है वह 1774 में वापिस चलेगा लेकिन याद रखिएगा उन्होंने यहां पर क्या किया कि रिनाउंस नहीं किया फॉकलेंट पर अपना यहां पर क्लीम मतलब उनको कहना यह था कि अभी हमने डिकलियर नहीं किया कि फॉकलेंट हमारा नहीं है हम इसको छोड़ कर जा रहें लेकिन फॉकलेंट जो है वो हमा वहां पर क्या हुआ कि उसको purchase कर लिया तो इस पेन का हो गया 1767 में purchase किया और 1770 में जो British हैं वहां से चले गए फिर क्या हुआ कि 1771 में वह वापी साइकॉन British उन्होंने बोल दिया कि अगर हमको नहीं होगे तो हम यहां पर क्या करेंगे कि लड़ाई लड़ लेंगे हैंना लेगिन 1774 में वह चले गए क्योंकि छोड़ा सा पैसे बगरा ज्यादा लग रहे थे और इसलिए क्या हुआ कि उन्होंने अपना जो क्लेम था किसके उपर Falkland Island की उपर वो रिनाउंस नहीं किया मनलब छोड़ा नहीं लेगिन वो लोग वहां से चले गए तो यह अभी तक का development मैंने आपको बताया 18th century में इस तरीकी की बाते जो है वो यहां पर हो रही थी Spain maintained a settlement on East Falkland which is called the Solidard Island until 1811 ठीक है तो अब यहां पर क्या हुआ है कि अब मैंने आपको यह बताया कि यह जो यहां पर था इसमें Britishers का control था लेकिन East Falkland जो आपको देखने को मिलेगा इसमें यहां पर किसकी रूलिंग थी अगर आप देखोगे तो 1811 तक है ना आप देखेंगे तो यहां पर क्या है कि Spain जो है इसको यहां पर maintain कर रहा था ठीक है in 1820 the Argentina government which had declared its independence from Spain in 1816 तो यहां पर क्या है कि अर्जेंटीना जो है उसको गुलाम किसने बनाया है उसको गिलाम बनाया है तो यहां पर क्या हुआ कि जो अर्जेंटीना की सरकार है उसने 1820 में जो है वो अपनी independence जो है वो यहां पर डिक्लियर करी मतलब आप यह कह सकते हैं कि 1820 the Argentina government which had declared independence from Spain in 1816 मतलब इनको इंडिपेंडनेस जो है वो 1816 में मिली थी लेकिन अर्जेंटीना की जो गौर्रमेंट है उसने 1820 में यहां पर बोला कि भाई प्रोक्लेम किया sovereignty over the Falklands ठीक है अब यहां पर क्या है कि अभी हमने देखा कि France के पास था France के बाद जो है वो यहां पर Spain के पास चला गया Britishers आए Britishers ने उसको क्लेम किया लेकिन इस पेन ने क्या किया था कि Spain ने जो है वो अर्जेंटीना को यहां पर गुलाम बनाया था तो जब 1816 में यहां पर क्या हुआ कि अर्जेंटीना को यहां पर इंडिपेंडेंस मिल गई तो 1820 में उनकी सरकार नहीं यह बोला कि जो यह Spain के पास यह Falklands है इसकी उपर हमारा अधिकार छेतर है मतलब इन्हों ने बोला कि प्रोक्लेम इट्स सूवनिरिटी ओवर दा फॉक्लेंट ठीक है तो यूएस वाडशिप डिस्ट्रॉइड दा अर्जिन्टाइन ठीक है सेटलमें ओन इस्ट फॉक्लेंड इन रिप्राइसल ऑफ दी अरेस्ट ऑफ त्री यूएस शिप दैट हैड मिन हंटिंग सील्स इन दा एरिया तो अब यहां पर क्या हुआ कि यूएस के जो यहां पर वा यूएस को गुस्सा आ गया है ना कि अर्जेंटीना की मतलब यह कैसी हिम्मत ऐसी कैसी हो गई कि भाई हमको आपने यहां पर क्या किया कि अरेस्ट कर लिया हमारे शिप को हैना हम सील सी तो यहां पर हंट कर रहे थे तो उन्होंने क्या कर लिया कि जो आर्जेंटीना का यहा यहां पर गुस्सा आ गया और उनके वाडशिप्स ने जो अर्जंटीना का यहां पर क्या था सेटलमेंट कहां पर इस्ट फॉक्लेंट में वेस्ट वाला जो था वो ब्रिटिशर्स का है याद रुखिएगा है न तभी चीजें जो है वह आपको कनेक्ट होती हुए दिखाई की यूइस भी हँआ पर इन्वाल्फ हो गया था तो जो कुछ बचचे हुए लोग थे तो ब्रिटिशर्स निहां पर क्या किया कि जги अर्जिंटीनियन यहां पर लोग थे उनको इहां पर बिना धम्गी देकर यहां पर भगा दिया 1841 में बीटेश सीवलियं लेफटनेंट governor was appointed for the Falkland and by 1885 a British community of some 1800 people on the island was self-supporting ठीक है मतलब यहाँ पर क्या है कि आप यह कह सकते हैं कि Falkland Island के लिए एक lieutenant governor यहाँ पर appoint किया गया और वहाँ पर कुछ लोग जो है वो आकर रहने लग गया तो इस तरीके से Britishers ने क्या किया कि वहाँ पर अपना पूरा का पूरा जो control है वो यहाँ पर establish किया अर्जेंटिना रेगुलरली प्रोटेस्टे ब्रिटेंस occupation of the island ठीक है और अर्जेंटिना जो है वो तब से यहाँ पर आप यह कह सकते है कि ब्रिटेंग ने यहाँ पर जबर जिस्ती जो है आई-लेंड वेस्ट फॉक्लेंड और इस फॉक्लेंड पर जो है occupation वहाँ पर गया है क्योंकि वेस्ट में तो पहले इस्ट में जो थे वह इस्पेन वाले लोग थे इस्पेन से जब यहाँ पर अर्जेंटिना को इंडिपेंडेंडेंस मिली तो अर्जेंटिना को इस फॉक्लेंड यहाँ पर मिल गया युएस ने डिस्ट्रॉय कर दिया उनका वो सेटलमेंट क्यों कि उन्होंने युए शिप्स को यहाँ पर अर्ष्ट कर लिया था तो जो बचे हुए लोग थे उनको वहां से ब्रिटे यहाँ पर वाज उठाता है कि ब्रिटिश ने हाँ पर जो ऑक्यूबेशन किया यह गलत तरीके से किया तो यह पूरा का पूरा एक इतिहास आपको समझ में आ रहा है कि जो फाइक फॉक्लेंड आइलेंड यहाँ पर इश्यू है वो किस तरीके से आगे बढ़ा फिर क्या आपर वार वार वन वर वर्ट निंटीन से एन इंटीन नियुक्ति पडिशन के बारे में बात हुई है ना पहले हमने क्या गिया था कि वर्ट वर वन के बाद लीग ऑफ नेशन को इहां पर established किया था है ना कि वर्ड वार्ट टू को प्रिमेंट करना है लेकिन वर्ड वर्ड टू हो गया फिर 24 अक्टूबर 1945 को हमने United Nation का establishment यहां पर किया तो आप यहां पर क्या है कि decolonization के बारे में बात हुई कि भाई जिसको जिसको आपने यहां पर यहां पर यहां पर होना चाहिए तो फिर क्या हुआ कि यह जो Falkland Island यहां पर था इसकी जो sovereignty वाला issue यहां पर है वो United Nation में discuss किया जाने लग गया है ना कि भाई यह किस तरीके का issue है है ना किस तरीके से decolonization होगा इन सब चीजों के बारे में United Nation में बात हुई 1965 में देखोगे तो United Nation General Assembly ने approve किया resolution inviting Britain and Argentina to hold discussion to find a peaceful solution to the dispute तो यहां पर क्या हुआ कि Argentina और Britain को यहां पर 1965 में UN General Assembly ने यहां पर बुलाया कि आप लोग आईए आप लोग आपस में बातचीत करिए और यहां पर यह find out करिए कि किस तरीके से जो peaceful solution यहां पर हो सकता है वो यहां पर निकाला जा सकता है इस प्रोट्रेक्टेड डिसकेशन वर इस्टिल प्रोसीडिंग इन फेपररी 1982 बट इन अप्रेल अर्जेंटीना स् मिलिटरी गोर्मेंट इन विडिट दा फॉक्लेंट बातचीत यहां पर चल रही थी लेकिन क्या हुआ कि 1982 में जो अप्रेल का महीना था तो उसमें क्या ऑखलेंट जो आइलेंड उसके उपर अटैक कर दिया इन वेड़ कर दिया ठीके बातचीत युनाइटेड निशन में चल रही है लेकिन 1982 में अर्जेंटीना की मिलिटरी गोर्मेंट ने वहां पर उसको इन वेट कर दिया इस अक्ट स्टार्टिड दा फॉक्लेंड आइलें जो मिलिटरी आर्मी आप आपको देखने मिलिटरी गोर्मेंट यहां पर नोखने तो यह चीज आपको देखने को मिली फिर उसके बाद अगर हम देखेंगे तो ब्रिटेन और अर्जेंटी ना अगर आप देखेंगे तो इनके बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशन दुबारा इस्टाट हुए पाच चीत वगरा ट्रेट वगरा जो है यह सब चीजे दुबारा इस्टाट हुए लेगिन हमेशा क्या होता है कि कुछ चीजे ऐसी होती है जो हमेशा आंक में खटकती हैं है तो वो कौन सी खटकने वाली चीज थी वो फॉकलाइन आइलेंड जो था वो हमेशा यहां पर क्या था पॉइंट ओफ कंटेंचन दोनों कंट्रीज के लिए यहां पर आपको देखने को मिलेगा इन्दा अर्ली 21st संचुरी ब्रिटेन कंटिनू टू मेंटेन सम 2000 टूप्स आइलेंड ठीक है मदलब 21st संचुरी में अगर हम देखेंगे तो वहां पर जो आइलेंड थे वहां पर करीब 2000 टूप्स जो है वह आपको यहां पर ब्रिटिश ने जो है वह यहां पर रखे हुए थे कि भई अगर भविश में इस तरीके की कोई प्रॉब्लम यहां पर होत ठीक है मतलब 2009 में कुछ डिवलब्मेंट यहां पर होते हैं कि भई जो फॉकलेंड में रहने वाले लोग है इनको थोड़ा अधिकार यहां पर दिये जाए है न अब इसको इनको कौन यहां पर गवन करेगा किस तरीके से यहां पर यह काम होगा तो यहां पर क्या हो गया कि कि स्ट्रेंथ प्रोवाइड करें गई जो फॉकलेंड यहां पर आइलेंड था उसकी लोकल डेमोकरिटिक गवर्मेंट को और यहां पर क्या है कि जो आईलेंड में रहने वाले लोग है वह अब यहां पर डिसाइड करेंगे कि वहां की जो पॉलिटी है वो किस तरीके से हो हुआ कि islands voted nearly anonymously to remain a British overseas territory मतलब वहां के लोगों से पूछा गया कि भाई क्या British जो overseas territory है वह आप यहां पर रहना चाहते हुआ नहीं तो आप एक चीज यह भी देख सकते हैं कि British ने अपने लोगों को वहां पर deploy किया हुआ था तो voting भी उसी के हिसाब से होगी तो यहां पर क्या हुआ कि आप यह कह सकते हैं कि अना इनमस्टी मतलब बिना किसी विरोध के लोगों ने vote किया कि हम क्या करेंगे कि हम British overseas जो territory है वो यहां पर रहना चाहते हैं मतलब Britishers के साथ ही हमको अब उसके बाद हम यहां पर यह समझ चुके हैं कि किस तरीके से पूरा का पूरा development हुआ मलब हमने 18th century से लेकर 21st century तक जो भी latest development यहां पर हुए उनके बारे में मैंने आप से बात कर लिए ठीक है अब हम यहां पर सब कुछ आ गए तो यह जो different claims आपको देखने को मिल रहे हैं इनका basis क्या है इनका आधार यहां पर क्या है किस तरीके से अलगला countries इस Falkland Island के लिए हम पर claim कर रही है इस बात को समझते हैं तो अर्जेंटीना आपको यहां पर map देखने को मिल रहा है ठीक है फ्लैक जिसके राजधानी यहां पर आपको Lisbon देखने को मिलती है ठीक है had divided the new world between themselves on succession from Spain on the island proximity southern America and on the need to end the colonial situation मतलब यहां पर क्या हुआ कि उस time period पर Spain और Portugal जो थे वो काफी powerful आपको सदर अमेरिका में यहां पर देखने को मिलते थे तो उन्होंने क्या कर लिया कि अपना अपना एरिया जो है वो इहां पर divide कर लिया है ना कि यह तुम्हारा region होगा यह हमारा region होगा इस तरीके से बात हुआ ब्रिटेन यहां पर यही बोला जा रहा है तो आप यहां पर क्या हुआ कि Spain के पास जो चीजें थी है ना वह यहां पर क्या हुआ कि उन्होंने क्या किया था अर्जंटीना जो है उसको यहां पर गुलाम बनाया था तो अर्जंटीना से जब यहां पर उनको आजादी मिल ग तो यहां पर क्या है कि treaty of produce आपको 1494 की देखने को मिलेगी जिसमें इस्पेन और पॉर्चिकल ने जो उस पर्टिकुलर रीजन का यहां पर आपको वल्ड था उसको डिवाइड किया था और सक्सेशन फ्रॉम स्पेन और आइलेंड प्रॉक्सिमिटी टू सूथ अमेरिका है न चर्वंने अपने अपने इसापसे और दिवाइड कर देते हैं तो तो यह striking तो आप स्पेन पर यहां पर है किसे यह देखको है यह आपका वेडन पास में और है और इस्पेन यहां पर कंट्रॉल कर रहा था था तो अब यहां पर क्या हुआ है कि अगर आप देखने को मिलेगा यह इस पेसिस पे यहां पर आपको देखने को मिलता है तो इसलिए आपको यह पर ध्यान लखना है फिर उसके बाद Britain based its claims on its open continuous effective possession occupation and administration of the island since 1833 and its determination to apply to the Falkland the principle of self determination as recognized in the United Nations Charter ठीक है तो अब यहां पर क्या हुआ कि Britain यह कह रहा है कि हम बहुत time से यहां पर रह रहे हैं है न हमने referendum में यहां यहां पर कर आया वहां के लोग यह कह रहे हैं कि हमें Britain के साथ यहां पर रहना है तो Britain का claim यह देखने को मिलता है तो ब्रिटेन के कई सारे claim जो होते हैं वह हमेशा controversial आपको देखने को मिलेगा क्योंकि आपने colonize यहां पर किया तो आपका एरिया थोड़ों यहां पर कर रहा है तेकिन कई सारे ऐसे issues हैं जो आपको यहां पर देखने को मिलते हैं जिसमें ब्रिटेन की बारे में इस तरीके की चीज़ें जो है वह आपको देखने को मिल रही है ठीक है ब्रिटेन asserted that far from India colonial situation अर्जेंटिना rule and control of the lies of the Falkland against their wishes would in fact create one ठीक है मतलब यहां पर क्या हुआ क्योंकि पहले तो क्या था कि पहले Spain मगरा के case में आपको देखने को मिलेगा फिर Argentina ने वहां पर rule किया है न मैंने आपको अर्जेंटिना का case भी यहां पर बताया था फिर war वगरा वाली situation भी हो गई तो ब्रिटेन यह कह रहा है कि वहां की जो लोग है ना उनके अगेंस्ट में यहां पर यहां पर काम करता हुआ देखने को मिल रहा है तो इस तरीके की बात यहां पर कौन कर रहा है यह आपको दे हमने नंकने और बाकि आप देखेंगे तो यह है पूरा का यह कपर यह आपका मैब है ठीक है यह आपका West Fockland है ठीक है यह आपका a East Fockland है और इसके आपका पास यह साओध साहँ इंटिक हुशन यहाँ पर हो गया ठीक है तो इस तरीकी के बहुत सारे हंपर अलग-अलग ज इसका इस्युप यहां पर क्या है और चाइन παर अльजनटीना का क्यों tu सपोर्ट कर रहा है क्योंकि zodम रिजन अपकी तरफ से यहां पर क्या solution हो सकता है मतलब कौन सही बोल रहा है या जो ब्रिटेन का क्लेम है वो ब्रिटेन का क्लेम यहां पर सही है आप यहां पर क्या सोचते हैं आप इसका अंसर मुझे बताएगा और what would be the possible solution किस तरीके से इस चीज को यहां पर किया जा सकता है ठीक है अगर आपने सेशन को अच्छे से देखा होगा तो आप इस कुश्चन को बहुत आसानी से आंसल करेंगे है ना पेपर में आपके कुश्चन ऐसे ही आएगा कि दा फॉक्लेंड आइलेंड इस्प्यूट बिट्मीन विच आफ दिटू कंट्रीस के जिसने पढ़ा है उसके बन जाएगा जिसको नहीं पता फॉक्लेंड आइलेंड यहां पर क्या है उससे कुश्चन नहीं बनेगा बाकि आप सब लोगों ने इस कुश्चन का आंसर जो है बिल्कु सही दिया है आपको यहां पर देखने को मिलता है ठीक है चले तो यह था हमारा कंप्लीट एनालिसिस आई होब आपको यह टॉपिक अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और जो भी चीज़े मैंने यहां पर डिसकस करी हैं वो अच्छी तरीके से यहां पर क्लियर हो गई होगी होगी Magnet Brains पर Hindi Medium के जो students हैं उनकी सुविधा के लिए Magnet Brains Hindi जो YouTube चैनल है वो यहां पर स्टार्ट किया गया है जहां पर आपको सभी content Hindi में प्रोवाइट किया जाएगा तो अगर आप Hindi Medium के student हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें आप लोग भी सब्सक्राइब करें और साधी सा आपको फ्री यहां पर प्रोवाइट किया जाता है तीक है इसके लिए आपको कोई सब्सक्रिप्शन मगरा लेने की आवशकता नहीं है और आपकी सुविधा के लिए Magnet Brains की ओफिशल वेबसाइट और एब पर सभी class सभी subject के वीडियो को एक arranged format पर प्रोवाइट कर दिया के साथ परिवार के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें क्योंकि एक important issue था और आप मुझे ये भी बताना कि आप में से कितने लोग हैं जिसको इस issue के बारे में आज इस वीडियो को देखने के बाद यहां पर पता चला ठीक है तो अगले session में एक नए topic के साथ मैं आप से मिलूँगा तब तक keep smiling and keep preparing लगे रो exam clear करो thank you so much jay hin